Welcome to KS Academy तो इस बार जो हम बात कर रहे है That is of That is of KNN algorithm वो हम बात कर रहे है KNN algorithm की ठीक है? KNN algorithm की हम बात कर रहे है ठीक है? So, KNN का मतलब K nearest neighbor K nearest neighbor होता क्या है? इसमें वो देखते है Basically, use for classification as well as regression दोनों के लिए यूसाते supervised learning algorithm ये है ठीक है? अब देखो इसमें होता क्या है मैं direct इसकी algo पे आता हूँ इसकी algo पे आता हूँ जो चीज important है तो सबसे पहले हम data load करेंगे K की initialize करेंगे then loop लगाएंगी loop लगाने का मतलब हमें अलग-अलग data given है कुछ circles given है and कुछ triangles given है ठीक है? and एक triangle इनके बीच में एक इदर है and मेरे को कह रहे है कि भाई ये चलो ये triangle नहीं है ये कुछ और है for example कुछ और कुछ और इदर डाल देते है for example मेरे पास कोई भी एक star type है चलो ठीक है star type है ये है मेरे पास अब कह रहा है कि ये star है कौन सी दुनिया का क्या वो circle का है कोई unknown object है मेरे को नहीं पता ये क्या है लेकिन कुछ है हरे हरे कल़ का कुछ पढ़ा है क्या वो circle है triangle है ये बताने so क्या करेंगे हम initialize करेंगे and हर एक की distance निकालेंगे इसकी हर चीज़ से distance निकालेंगे आस पास के तीन circle से and एक triangle से then उसको calculate the distance in ascending order then हम उस k को उस k को and जो k सबसे जादी बार आएगा सबसे जादा बार आएगा उसको हम उस party का मान लेंगे कहने का मतलब क्या है अब ये पता लग देगा देखो भई ये star मेरे को पता करना है कि whether it is rectangle या circle क्या है एक unknown object है मेरे पास so ये है क्या वो सबसे distance चेक की देखा कि भई इस area में मेरे दो rectangle पास में है एक circle दूर में तो मेरा जो star है वो basically क्या है एक rectangle है क्यों इस area में rectangle जादे क्याने का मतलब ऐसे समसकते हैं कि भई पंजाब है हम एक unknown बंदा इस पंजाब में आया इस नहीं देखा सारे सरदार गूम रहे तो उसका पहला दिमा क्या गूमेंगा कि भई अगर कोई नहीं भी जानता तो अगर ये भी बंदा पंजाब का ही रहने वाला अगर कोई और सरदार भी दिखा है पंजाब का रहने वाला है आलई ना N algorithm, K nearest neighbor algorithm, कि K, K, K nearest neighbor कौन कौन से उसकी वही वो होगा, ठीक है, ऐसे समझ सकते हो, ठीक है, so that's all for this presentation, thank you